क्योंकि यूजुअली सर जो सबसे ज़्यादा प्रॉब्लम आती है वो यही आती है कि एक स्टेज के बाद आप डायरेक्शनलेस फील करते हो, आपको समझ नहीं आता है। दूसरा ये कि it will take time. मेरे लिए सर कंपैरेटिवली टाइम थोड़ा सा जल्दी हो गया, बट एक्चुअली मेंटली प्रिपेयर कर लिया था खुद को कि टाइम लगेगा। तो जैसे कह रहे हैं कि ऑफकोर्स फैमिली का सपोर्ट फिर काफ़ी था, टाइम लगेगा तो लगेगा, अब क्या कर सकते हैं सर। तो सर उसके लिए थोड़ा सा परसिवरेंस वगैरह रखनी पड़ेगी, क्योंकि सर डाउन डेज़ भी आएंगे काफ़ी ज़्यादा, मन नहीं करेगा पढ़ने का, रिजल्ट्स इमीडिएट नहीं होंगे। तो सर उस उस फीलिंग को ओवरकम करना सीखना पड़ेगा, क्योंकि जैसे जॉब भी लगने के बाद भी अभी तो कवर सर काफ़ी अच्छा लग रहा है सब, बट you know कि जॉब लगने के बाद नए चैलेंजेस सामने आते हैं। तो वो जो आप करेक्टर अपना एक डेवलप करते हो प्रिपरेशन के टाइम पे, वही करेक्टर आपको आगे चल के जॉब करने में भी मदद करता है।
देख रहे हैं news sehar India और मैं हूं अरफाज़ मडैंग। आज की खास मुलाकात में हमारे साथ मौजूद हैं Raghav Choudhary जी, जिन्होंने JKAS में जो है क्वालिफाई किया है और इनकी पूरी फैमिली हमारे साथ मौजूद है। फादर साहब हैं, मम्मा हैं, चा, चाची हैं, मामू हैं इस साइड में, चाचू हैं वहाँ पे। और सबसे पहले हम राघव के पापा और मम्मा से बात करेंगे, क्योंकि माँ बाप का बहुत बड़ा योगदान रहता है बच्चों के जो फ्यूचर में। सर, आपका पूरा नाम जानना चाहेंगे।
हाँ, मेरा नाम है रवेल सिंह नथयाल।
अच्छा साहब, अगर बात करें हम राघव ने JKAS में जो क्वालिफाई किया है फर्स्ट अटेम्प्ट में, मतलब काफ़ी मुश्किल रहता है, काफ़ी सारी परेशानियों का सामना करना पड़ता है, काफ़ी आंखें गड़ानी पड़ती हैं किताबों में, तो कैसा रहा ये सफ़र?
ये सफ़र ठीक रहा, ये पढ़ता था, अच्छा पढ़ता था, साल एक डेढ़ साल से काफ़ी अच्छा पढ़ रहा था, तो मुझे पूरा इस पर कॉन्फिडेंस था कि ये कर जाएगा। इसको लगता था, कुछ और भी लोग मुझे कहते थे कि देखो कुछ सिफारिश करो, ऐसा करो, तो मैं उस पर नहीं यकीन करता था। मुझे इस पर पूरा कॉन्फिडेंस था कि ये कर जाएगा।
जी।
ये हार्ड वर्कर था, मेहनत करता था।
जी।
अच्छा, इसका एकेडमिक भी बड़ा अच्छा था, उस वहीं से मुझे रिफ्लेक्ट होता था कि ये अच्छा कर देगा।
जब पहली बार आपको मतलब कोई पता चला या फ़ोन कॉल किया किसी ने, कैसा रिएक्शन रहा?
फ़ोन कॉल इसको आया, हम सो रहे थे रात को एक बजे, एक बजे इसने हमें जगाया, पापा मेरी सिलेक्शन हो गई है।
रात को?
रात को एक बजे, दो पिछली पिछली से पिछली रात।
जी।
तो बहुत अच्छा लगा, बहुत बहुत खुशी हुई, इसकी फर्स्ट टाइम थी। तो जो हमारी जो बड़ी बात थी कि हमारी फैमिली में जो फर्स्ट मेंबर है जो इस, इस जॉब में आया। बाकी हमारी फैमिली, मेरे ब्रदर्स बैंकिंग सेक्टर में थे, मैं लेक्चरर हूँ, मेरी मैडम प्रिंसिपल है प्राइवेट कॉलेज में, हमारा एक मेरा ब्रदर है प्राइवेट स्कूल है वो चलाता है।
जी। जी।
तो ये हमारे लिए एक अचीवमेंट है।
जी। तो अड़ोसी पड़ोसी जो हैं, रिलेटिव्स हैं, उनका किस तरह का रिएक्शन?
हाँ ठीक है, अच्छा है, सब कुछ पॉजिटिव है।
सब खुश हैं, जी।
हाँ, काफ़ी काफ़ी लोगों ने अप्रिशिएट किया, काफ़ी अभी तक भी आप जब के आप आए हैं तो काफ़ी मैं आपको नहीं, आपके पास नहीं बैठ रहा था, काफ़ी देर के <laughs> फ़ोन ही फ़ोन आ रहे हैं परसों के, तो बधाइयाँ आ रही हैं, तो बिजी शेड्यूल चला है।
बिल्कुल, बधाइयाँ खुश हैं।
सारे सारे खुश हैं। मेरा फ्रेंड सर्कल खुश है, कोलीग्स खुश हैं, रिलेटिव्स, मेरे मामा मासी की लड़की हैं, काफ़ी काफ़ी का फ़ोन। अपन हम तो हैं सारे फैमिली मेम्बर जो मेरे थोड़े डिस्टेंट से भी हैं, काफ़ी खुश हैं।
अगर हम बात करें कहाँ से आप बिलोंग करते हैं बेसिकली?
हम बेसिकली बिलोंग करते हैं अभी नंदपुर, सांबा तहसील में एक टाउन है नंदपुर, तो यहाँ से है twenty twenty seven twenty six kilometre border area.
Border area.
हमारे से बॉर्डर है कोई तीन किलोमीटर, हमारी ज़मीन भी है उधर, लैंड है।
अच्छा अच्छा
तो मैंने बच्चों को पढ़ाने के लिए मैं इधर किराए पर रहता हूँ, घर नहीं बनाया अभी।
अच्छा
हाँ, पिछले तेरह साल का इनको पढ़ाई के लिए थोड़ा इधर रखा था, चलो अच्छा पढ़ जाएंगे थोड़ा।
जी जी जी। माता जी भी हैं यहाँ पे राघव की, माता जी से भी बात कर लेते हैं। मैम, पूरा नाम जानना चाहेंगे।
डॉक्टर Gharo Choudhary, मैं प्रिंसिपल हूँ Vimal Muni college of education Samba में।
आपको तो आसान रहा होगा, आप एजुकेशन विभाग से ही मतलब ताल्लुक़ रखते हैं, राघव को इतनी दिक्कत नहीं आई होगी मतलब समझने में कोई भी चीज़?
नहीं, इसका तो <clears throat> अब हमारा तो मेरी काफ़ी पुरानी स्कूलिंग थी, पर ये है कि मैंने रिसर्च रिसेंटली की है तो उसमें हम दोनों माँ बेटा इन्वॉल्व रहते थे। तो इनिशियली तो ये he was preparing for army, ये एनडीए के लिए, फिर इसने सीडीएस का इंटरव्यू भी फेस की है, उसमें रिजेक्ट हो गया था।
जी।
तो अभी ये इस, फिर इसका वेंट ऑफ माइंड हो गया टुवर्ड्स this की सिविल सर्विस की साइड, तो फिर ये इसकी फर्स्ट अटेम्प्ट थी तो ये उसमें हो गया।
जी जी
हाँ, इसने एमए पॉलिटिकल साइंस किया है, नेट क्वालिफाई किया फोर टाइम्स और जेआरएफ किया रिसेंटली।
जी जी। तो किस तरह की खुशी है?
हाँ जी। अ, खुशी तो खुशी तो होती ही है।
जी।
हाँ जी।
क्या एक मैसेज रहेगा आपका मतलब दूसरे माँ बाप के लिए, बच्चों के लिए?
हाँ, मैं माँ बाप को ये कहूँगी कि हमें बच्चे को ज़्यादा प्रेशराइज़ नहीं करना है, बच्चे की क्या स्ट्रेंथ बनना है। जैसे अ, हम क्या होता है, हमें पेशेंस रखनी पड़ती है क्योंकि ये इंस्टेंट रिजल्ट्स नहीं है। अगर आपके बच्चे इस साइड में हैं तो it will take some time. हम कहें कि जैसे एनडीए में अगर कोई स्टूडेंट्स जा रहे हैं तो ट्वेल्थ के बाद एट वंस उनकी सिलेक्शन हो जाती है। तो अपना फ्रेंड सर्कल सोसाइटी में जब हम देखते हैं कि सभी स्टूडेंट्स एब्जॉर्ब हो रहे हैं, अब बच्चा ग्रेजुएशन कर रहा है, इसने मास्टर्स भी स्टार्ट की, तो इसके साथ ट्वेल्थ में बच्चे सेटल हो गए थे, तो हमें ये वाली पेशेंस रखनी पड़ती है और बच्चे को सपोर्ट करनी पड़ती है। इसके जब ये रिज़ल्ट आने वाला था तो मैं मैं इसको मतलब मैं उसके साथ ही थी, मैं इसको बोल रही थी कि ये बोल रहा था मम्मा मेरा रिज़ल्ट लगता है रात को ही आ जाएगा, सर्वर डाउन है ये वो। तो मैं इसको ये नहीं मैंने कहा कि अ, मुझ- मुझे मतलब ये थो, थोड़ा होता ना कि हमें ब्रॉडली सोचना पड़ता है। मैंने इसको कहा कि जैसा भी रिजल्ट आएगा, सिलेक्शन होगी, वो तो हमारी बहुत बड़ी अचीवमेंट है, लेकिन हमने बोथ एस्पेक्ट्स देखने हैं। अगर रिजल्ट नहीं भी आता तो ये नहीं है कि तूने बैठ जाना है, वो डम्ब हो के और डिस्टर्ब हो जाना है, ऐसे डिस्ट्रैक्ट हो जाना है। मैं उसके लिए ना इसको कंटिन्यूसली यही सपोर्ट करती थी और यही पूरी फैमिली को भी कहती थी कि इसको कुछ कहना नहीं है, डीमोटिवेट नहीं करना, कुछ नहीं होता, फेलियर से ही बच्चा सीखता है। तो मैं यही कहूँगी, ये मेरा ये मैसेज है कि पेरेंट्स और फैमिली यही बच्चे की सपोर्ट होती हैं और हमें बच्चों को ये इंस्टेंट रिजल्ट की तरफ नहीं जाना। कहते हैं ना वो जो सक्सेस will take time, ये होता है। हाँ जी।
तो राघव हमारे साथ मौजूद है, राघव से भी बात करेंगे। राघव जी, अ, कैसा रहा आपका सफ़र यहाँ तक का, कितनी तैयारियाँ करनी पड़ी?
सर कॉलेज में इनिशियली मैंने थर्ड ईयर से थोड़ा प्रिपेयर जनरल स्टडीज़ का प्रिपरेशन एक स्टार्ट कर दी थी। तो उसके बाद सर मोर फोकस्ड अप्रोच जो थी वो मेरी मास्टर्स के टाइम पे ही स्टार्ट हुई। And then sir third sem के बाद जैसे कि आपको पता है कोविड आ गया, तो फिर मोस्ट ऑफ द जो स्ट्रीमलाइंड प्रिपरेशन थी वो सर कोविड के अंदर ही हुई थी। uh, तो सर ऑफ कोर्स आप भी जानते ही हैं कि जर्नी काफ़ी लंबी थी, एग्ज़ाम को भी कंप्लीट होने में पूरे दो साल लग गए हैं सर। इसका नोटिफिकेशन आया था फरवरी 2021 में। uh, तो सर यस, पेशेंस, परसिवरेंस, तो उस हिसाब से सर मतलब आपको हर स्टेज के लिए प्रिपेयर करना है। Yes sir, that's all.
जब आपको पता चला आप अ, मतलब क्वालिफाई कर चुके हैं तो क्या रिएक्शन था आपका पहला, जब आपको फ़ोन कॉल आ रहा था या किसी दोस्त ने या किसी ने आपको वो ये बताया, जैसे पापा के आपने पापा ने कहा कि रात के एक बजे आपने इनको जगा करके बताया कि मैं क्वालिफाई कर चुका हूँ, क्या रिएक्शन था आपका?
Yes. एक्चुअली सर उस दिन रात को ही लेट ही काफ़ी इंटरव्यूज़ ख़त्म हुए थे नाइनटीन्थ को ही। तो मुझे तो लगा था कि काफ़ी दिन अभी तीन चार दिन तो लगेंगे रिज़ल्ट आउट होने में, but there were some rumours कि रिज़ल्ट आज रात को ही आ जाएगा। तो सर मैं वेट कर रहा था ग्यारह बारह बजे तक, उसके बाद थोड़ा सा थक गया। एक्चुअली मैं लेट सोता हूँ काफ़ी, तो उस दिन I thought कि आज जल्दी सो जाता हूँ। एंड then sir मेरा एक फ्रेंड है मानिक, उसने मुझ उसका मेरे को कॉल आया सडनली एंड वो कह रहा था हो गया तेरा, हो गया तेरा, हो गया। तो मैं साइट चेक की सर, साइट डाउन थी। तो उसने बोला कि पीडीएफ आया हुआ है, उसने पीडीएफ भेजा and sir it was really amazing moment. तो सर उसका पेरेंट्स को बताया, उसके बाद फ़ोन कॉल्स फ़ोन कॉल्स, तो सर काफ़ी अच्छा लगा, काफ़ी अमेजिंग एक्सपीरियंस था।
जी, तो अगर हम तैयारी की बात करेंगे, क्या कुछ शेड्यूल रहता था आपका, टाइमिंग वगैरह कैसे मैनेज करते थे?
आ, सर स्केड्यूल यूजुअली ऐसा ही रहता था कि पूरे दिन पे डिस्ट्रीब्यूटेड था, सिंस सब सिर्फ प्रिपरेशन ही कर रही थी मैं, कोई और जॉब भी नहीं कर रहा था। तो अभी मास्टर्स के बाद से आ, सुबह सर सुबह लाइब्रेरी जाना एंड शाम को लाइब्रेरी से आना।
अच्छा, पूरा दिन?
हाँ सर, पूरा दिन ही। तो उसके बीच में ब्रेक्स वगैरह होती रहती थी, ब्रेक्स तो हम काफ़ी ले लेते थे। तो वैसे ही रहता था सर, पूरा स्केड्यूल पूरे दिन में डिस्ट्रीब्यूटेड रहता था। बीच में स्टडी और के सेशन, फिर ब्रेक सेशन, नैप्स बीच में ले लो। तो ये सर इस हिसाब से।
आपके साथ में और भी बहुत सारे लड़के होंगे, लड़कियां होंगी जिन्होंने कोशिश की होगी और असफल जो हैं हुए होंगे। क्या एक मैसेज रहेगा आपका उनके लिए?
आ, सर उसके रिलेटेड मेरा यही मैसेज रहेगा कि मतलब ये काफ़ी अनएक्सपेक्टेड चीज़ें भी एग्ज़ाम के बीच में हो जाती हैं, सिंस लंबा प्रोसेस है, सब्जेक्टिव प्रोसेस रहता है काफ़ी ज़्यादा। तो I believe कि इसके अंदर सर्टेनिटी तो नहीं रहती है, all you can do is work hard and sir उसमें बीच में लक फैक्टर थोड़ा सा रहता है। तो सर इसमें यही रहेगा कि it's not the end. उसमें सर I don't know कि अब मैं और क्या ही कह सकता हूँ, because I know मेरे कुछ फ्रेंड्स भी हैं जो नहीं हो पाए हैं। तो सर काफ़ी ज़्यादा डाउन तो रहता ही है पर्सन जिसके लिए प्रिपेयर किया था वो ना मिले। But sir all a person can do is try again, because that's all a person can really do. तो सर I believe कि हार नहीं माननी चाहिए अभी, थोड़ा सा डन किया, दुख मनाया, उसके बाद दोबारा प्रोसेस में घुसना ही पड़ेगा।
बिल्कुल। बिल्कुल बिल्कुल।
Life goes on sir.
तो राघव, इन फ्यूचर आप सिविल सर्विसेज में जाना चाहेंगे या पुलिस डिपार्टमेंट ज्वाइन करना चाहेंगे?
Sir as of now मेरी फर्स्ट प्रेफरेंस पुलिस सर्विसेज है एंड uh, मुझे लग रहा है कि पुलिस मिल ही जाएगी, तो सर पुलिस के अंदर ही काम करना चाहूँगा सर।
क्या चाहते हैं आप, क्या बदलाव करना चाहते हैं, क्या दिखता है वहाँ पे आपको, मतलब कुछ अलग हट करके क्या होगा?
सर I believe कि पुलिस का primary function law and order को मेंटेन करना है एंड uh, उसी दौर पे because sir कुछ हमने देखा है कि लॉलेसनेस की प्रॉब्लम नहीं है, हमारा लॉ एंड ऑर्डर काफ़ी अच्छे से मेंटेन रहता ही है जे एंड के के अंदर, apart from some incidents that keep on happening from time to time. तो सर I believe कि पुलिस के अंदर जो हमें फंक्शन अब अब सर ट्रेनिंग होगी तो उसके बाद ही है, बट I believe कि काफ़ी रिस्पॉन्सिबिलिटी रहती है पुलिस ऑफिसर्स के ऊपर। पुलिस एक ऐसा है जो गवर्न गवर्नमेंट का विजिबल ऑर्गन होता है, तो एक पुलिस ऑफिसर को सर सिर्फ वो खुद को नहीं रिप्रेजेंट कर रहा होता है, एक पूरी होल मशीनरी को रिप्रेजेंट कर रहा होता है। तो सर I believe कि एक रिस्पॉन्सिबल पुलिस ऑफिसर होना जो एम्पैथेटिक है काफ़ी, उसकी काफ़ी ज़रूरत है सर हमारी सोसाइटी को। तो सर उस तरफ थोड़ा सा ध्यान रहेगा।
बिल्कुल। तो यहाँ पे राघव के मामू भी हैं, जो मामू कम और भाई ज़्यादा लग रहे हैं, काफ़ी यंग हैं, इनसे बातचीत करेंगे। सर क्या नाम है आपका पूरा?
मेरा नाम अजय चौधरी है जी।
अजय जी, कैसा लग रहा है आपके भांजू क्वालिफाई कर चुके हैं के एस?
बहुत अच्छा लग रहा है, हमारी फैमिली के लिए बड़ी बड़ी प्राउड की बात है। इसकी मेहनत, डेडिकेशन रंग लाई है। अपनी कम्युनिटी के लिए बड़ी गर्व की बात है।
बिल्कुल।
हमारे परिवार को तो है ही, नाम है ही है, हमारे गांव का भी नाम रोशन किया है इन्होंने।
बिल्कुल।
और हम यही चाहते हैं कि आगे जिस भी फील्ड में जाए जे अच्छे से ईमानदारी से काम करे, मेहनत से काम करे और लोगों की सेवा करे।
बिल्कुल। जिस तरह से Raghav आज काफ़ी सीरियस मूड में बात कर रहे हैं, बचपन में भी ऐसे ही थे या शरारतें वगैरह भी किया करते थे?
नहीं नहीं, एक्चुअली ये पिछले इंटरव्यू में इनकी मम्मा ने बताया था कि ये बड़ा थोड़ा <laughs> कॉमेडियन टाइप बंदा है।
अच्छा।
हाँ जी जी, ये जैसा दिख रहा है वैसा है नहीं, बट ये बड़ा ही कॉमिक करैक्टर है हमारी फैमिली का, and he is a nice guy और हमें we are proud of him.
जी। क्या एक मैसेज रहेगा आपका बाकी बच्चों के लिए जो देख रहे हैं?
Message यही है कि work hard in silence, let your success make the noise.
बिल्कुल।
Ji, thank
यहाँ पे और भी लोग हैं, मासू मास्टर जी हैं यहाँ पे।
you.
क्या क्या नाम है सर आपका पूरा?
हाँ जी, मेरा नाम है शिव दर्शन सिंह।
जी जी। क्या कहना चाहेंगे Raghav Choudhary जी के लिए, के एस क्वालिफाई किया है इन्होंने, कैसा लग रहा है, कैसा महसूस हो रहा है?
देखो, मैं खुद आर्मी से हूँ, तो ये अब ये बोल रहा कि मैंने पुलिस में जाना, तो मेरे को और बहुत अच्छा लग रहा है, क्योंकि इसका अच्छा डिसिप्लिन है, अच्छी बातचीत है और ये पुलिस में बहुत अच्छा सक्सेस होगा, अपनी मेहनत से काम करेगा, ये पहले ही हमें भरोसा है और बहुत अच्छा, बहुत खुशी हो रही है।
जी। तो और अगर हम बाकी सदस्यों की, रिश्तेदारों की, अड़ोसी पड़ोसियों की बात करेंगे तो किस तरह का रिस्पांस आ रहा है?
वो बहुत, सब बहुत खुश हैं।
सब खुश हैं।
हाँ, खुश हैं, खुश तो हो गए। हमारी फैमिली में पहला बंदा है और बहुत खुश है।
जी।
वैसे भी ये यूनिवर्सिटी में पढ़ता था, मैं भी उधर ही था, तो तीन चार साल से हम इकट्ठे ही देख रहे हैं एक दूसरे को, तो बहुत अच्छा दिखता था मेरे को।
अच्छा। जी।
पढ़ने मतलब अभी सभी बच्चे जाते हैं तो देखने में थोड़ा सा पता चल जाता है कौन बच्चा कैसी एक्टिविटी है उसकी, कैसे पढ़ाई कर रहा है, तो पता चल जाता था कि ये मेहनत करता था, इसको कभी आगे पीछे नहीं देखा, अपना टाइम से जाना, टाइम से आना इसने, तो खूब टाइम इसने लगाया लाइब्रेरी में भी और बहुत अच्छा सा पढ़ा और उम्मीद भी थी कि ये कुछ ना कुछ करेगा, तो वो आज हो गया, वो खुशी पूरी सबके सामने है।
बिल्कुल। करेगा। बिल्कुल। तो यहाँ पे चाचू भी हैं, क्या क्या नाम है सर पूरा आपका?
सुरजीत सिंह नरियाल।
सुरजीत जी, क्या कहना चाहेंगे, किस तरह की खुशी है?
हाँ सर, बहुत खुशी है, बच्चे ने हार्ड वर्क किया है और प्लान वे से किया है। शुरू से ट्वेल्थ के बाद इन्होंने माइंड बना लिया कि इस फील्ड में जाना है, तो अच्छी मेहनत की है इन्होंने, तो काफ़ी खुशी है।
जी।
हाँ जी।
चाची जी भी हैं यहाँ से, चाची जी से मासी, मासी भी हैं, चाची जी जी जी।
नमस्कार।
हाँ जी।
हाँ, क्या नाम है आपका पूरा?
मेरा नाम रजनी चौधरी।
रजनी जी, क्या कहना चाहेंगे राघव जी के बारे में, किस तरह का इनका व्यवहार था, साथ में आपके मतलब रहते थे और आज इस मुकाम पे हैं?
हाँ जी, मुझे तो बहुत खुशी है। मैंने जब दीदी ने मुझे रात को फ़ोन किया था लेट नाइट, जब इसका रिज़ल्ट आउट हुआ, तो मैं मैं इतनी एक्साइटेड थी सर कि बोलते हैं ना खुशी से, तो मेरा मन करा कि मैं डांस करना शुरू कर दूँ इतनी, क्योंकि ये मेरा काफ़ी क्लोज़ है। ये छोटा सा था, मेरे पास आना जाना, समर ब्रेक मेरे साथ ही इसकी कटती थी। तो ये 2010 में इन्होंने शिफ्ट किया था, तो उसके बाद फिर हो जाता बंदा। तो मेरी मैरिज इधर ही हुई है इनके घर।
जी जी।
तो ये हाँ जी।
आप दो बहनें एक ही घर में हैं? अच्छा,
हाँ।
क्या एक मैसेज रहेगा आपका बाकी फैमिलीज़ के लिए, बाकी लोगों के लिए, क्योंकि लोग गलत रास्तों पे जा रहे हैं आजकल, हम देख रहे हैं युवा पीढ़ी जो है गलत रास्तों पे जा रही है, नशे की ओर जा रही है, फैमिली का इतना सपोर्ट भी नहीं मिल पाता कि बच्चों को।
मैं हाँ जी। हाँ जी, यस सर। हाँ, ये मैसेज ये है सर कि हमें अपने बच्चों को पूरा अटेंशन देनी चाहिए, हमें बच्चों के साथ टाइम स्पेंड करना चाहिए, बच्चों को बच्चों की सपोर्ट बनना है हमें। तो हम पेरेंट्स क्या करते हैं कि नहीं वो बच्चा ये कर गया, हमारा बच्चा पीछे रह गया, ऐसा नहीं होना चाहिए। तो बच्चे को टाइम दो। तो बच्चों के लिए मैसेज है कि बच्चों को वर्क हार्ड करना चाहिए, डेडिकेशन होनी चाहिए, डिटर्मिनेशन हो तो सक्सेस मिल ही जाती है। हाँ जी।
फिर से राघव जी के पास आएंगे। राघव जी, क्या एक मैसेज रहेगा यंगस्टर्स के लिए जो इस फील्ड में आना चाहते हैं, केएएस ऑफिसर बनना चाहते हैं, क्वालिफाई करना चाहते हैं इस एग्ज़ाम को, क्या एक मैसेज देना चाहेंगे, टिप्स?
Yes sir. Sir, actually <clears throat> मैं यही कहना चाहूँगा बस कि काफ़ी एक थरो प्रैक्टिकल अप्रोच रखनी चाहिए, माइंडलेसली प्रिपरेशन के अंदर नहीं घुसना चाहिए, एक स्ट्रक्चर्ड अप्रोच होनी चाहिए। उसके लिए अगर आपने माइंड बना लिया है कि आपने सिविल सर्विसेज में ही जाना है, तो आपको सबसे पहले सिलेबस के थ्रू जाना चाहिए, सिलेबस को पढ़ना चाहिए टॉपिक बाय टॉपिक। उसके बाद आपको हर सब्जेक्ट के प्रीवियस ईयर क्वेश्चंस देखने चाहिए, तो आपको एक पूरा आपके माइंड माइंड मैप बन जाएगा आपका एक, तो फिर प्रिपरेशन करना ईजी हो जाएगा, क्योंकि फिर आप बिल्कुल ऐसे डायरेक्शनलेस फील नहीं करोगे। क्योंकि यूजुअली सर जो सबसे ज़्यादा प्रॉब्लम आती है वो यही आती है कि एक स्टेज के बाद आप डायरेक्शनलेस फील करते हो, आपको समझ नहीं आता है। दूसरा ये कि it will take time. मेरे लिए सर कंपैरेटिवली टाइम थोड़ा सा जल्दी हो गया, बट एक्चुअली मेंटली प्रिपेयर कर लिया था खुद को कि टाइम लगेगा। तो जैसे कह रहे हैं कि ऑफकोर्स फैमिली का सपोर्ट फिर काफ़ी था, टाइम लगेगा तो लगेगा, अब क्या कर सकते हैं सर। तो सर उसके लिए थोड़ा सा परसिवरेंस वगैरह रखनी पड़ेगी, क्योंकि सर डाउन डेज़ भी आएंगे काफ़ी ज़्यादा, मन नहीं करेगा पढ़ने का, रिजल्ट्स इमीडिएट नहीं होंगे।
तो सर उस उस फीलिंग को ओवरकम करना सीखना पड़ेगा, क्योंकि जैसे जॉब भी लगने के बाद भी अभी तो कवर सर काफ़ी अच्छा लग रहा है सब, बट you know कि जॉब लगने के बाद नए चैलेंजेस सामने आते हैं। तो वो जो आप करेक्टर अपना एक डेवलप करते हो प्रिपरेशन के टाइम पे, वही करेक्टर आपको आगे चल के जॉब करने में भी मदद करता है।
बिल्कुल।
तो सर यही है, थोड़ा हेड एंड हार्ट की क्वालिटीज़ हमें खुद के अंदर इम्बाइब करनी चाहिए, उनको पॉलिश करना चाहिए। एंड यही सर, सिर्फ मेहनत ही कर सकते हैं और कुछ रिजल्ट तो हमारे हाथ में है नहीं।
नहीं है, बिल्कुल।
Yes sir.
जी बेटा, क्या नाम है आपका?
अक्षरा नथियाल।
क्या कहना चाहोगे, क्या लगते हैं Raghav जी आपके?
मेरे कज़न ब्रदर लगते हैं and I am very happy about that and very heartiest congratulations from my side. मैं बहुत खुश हूँ कि इन्होंने इतना हार्ड वर्क किया और आज यहाँ पर I am very happy.
आप क्या बनना चाहते हो?
मेरा भी इसी फील्ड में सिविल सर्विसेज में ही इंटरेस्ट है एंड भैया भी अभी के एस है तो इसलिए दैट्स वाई।
आपके लिए तो और आसान हो जाएगी।
हाँ, यस।
चलें, शुक्रिया आप सबका हमारे साथ बातचीत करने के लिए। और ये Raghav Choudhary जी जिन्होंने जे के एस में जो है क्वालिफाई किया है और इनके पूरा परिवार यहाँ पे मौजूद है, काफ़ी खुश है, खुशी की लहर है पूरे परिवार में भी और सारे जितने भी लोग इनको जानते हैं और पूरे जम्मू कश्मीर का नाम जो है इन युवाओं ने जो है रोशन किया है। आप सबका इस पे क्या कहना है, क्या राय है, आप भी अपनी राय जो है ज़रूर साझा कर सकते हैं। इसी तरह की मज़ीद अपडेट्स के आप देखते रहें News sehar India। मैं अरफाज़ अहमद डैंग, कैमरामैन शाहनवाज के साथ।